भवाब्दि मदीन मा समुंदर भवार नवात कर्मगरा क्रिहीता दासो हमतव शंकर श्री शंकर जी ने पूछा महाग्यानी सूप्ची आप संपूर्ण सिधान्तों के ग्याता हैं प्रभो मुझसे पुरानों की कथाओं के सार्तत्व का विशेशरुप से वर्नन कीजिए अने काम ख्रोधादी मानसिक विकारों का निवारन करते हैं इस घोर कलिकाल में जीव प्राय हासुर्स्वभाव के हो गये हैं उस जीवसमुदाय को शुधत दैर्वी संपति से युक्त बनाने के लिए सर्वश्रेश्ट उपाई क्या है आप इस समय मुझे ऐसा कोई शाश उप्तम पवित्रकारा को पाई हो तात वह साधन ऐसा हो जिसके अनुष्ठान से शीग्रही इंतहकरन की विशेश शुद्धी हो जाए तथा उससे निर्मल चित्वाले पुरुष को सदा के लिए शिपकी प्राप्ती हो जाए श्री सुची ने कहा मुन श्रेश्ट शौनेक तुम धन्य हो क्योंकि तुम्हारे हृदे में पुरान कथा सुनने का विशेश प्रेम एवं लालसा है इसलिए में शुद्ध बुद्धी से विचार कर तुमसे परमुत्तम शास्त्र का वर्णन करता हूँ वक्त्स वो संपूर्ण शास्त्रों के सिधान्त से संपन्न भक्तियादि को बढ़ाने वाला तथा भगवान शिव को संतुष्ट करने वाला है कानों के लिए रसायन अम्रित्स्वरूप तथा देविय है तुम उसे श्रवन करो मुने वो परम उत्तम शास्त्र है शिव पुरान जिसका पूर्वकाल में भगवान शिव नहीं प्रवजन किया था ये कालरूपी सर्प से प्राप्थ होने वाले महांत्रास का विनाश करने वाला उत्तम साधन है गुरुदेव व्यास ने सनत कुमार मुने का उध्देश पाकर बढ़े आदर से संक्षेप में ही इस पुरान का प्रतिपादन किया है इस पुरान की प्रण्यन का उद्देश्य है, कली युग में उत्बन होने वाले मनुश्यों की परमहित का साधन ये शिप पुरान परमुद्दम शास्त्र है इसे इस भूतल पर भगवान शिप का वानमय स्वरूत समझना चाहिए और सब्प्रकार से इसका सेवन करना चाहिए इसका पठन और श्रवन सर्वसाधन रूप है इससे शिप भक्ती पाकर श्रेश्थतम स्थिते में पहुँचा हुआ मनुश्य शीग्रही शिप पको प्राप्त कर लेता है इसलिए संपूर्ण नियत्र करके मनुश्यों ने इस पुरान को पुढ़ने की इच्छा की है अत्वा इसके अध्ययन को अभीष्ट साधन माना है इसी तरह इसका प्रेमपूर्वक श्रवन भी संपूर्ण मनोवाती फलों को देने वाला है भगवान शिप के इस पुरान को सुनने से मनुश्य सब पापों से मुक्त हो जाता है तथा इस जीवन में बड़े बड़े उत्कृष्ट भुगों का उप्भूप करके अंतमे शिवलुक को प्राप्त कर लेता है ये शिप पुरान नामक ग्रंथ 24,000 श्लोकों से युक्त है इसकी साथ सहिताएं हैं मनुश्य को चाहिए कि वह भक्ती ग्यान और वेराग्य से संपन्नम हो बड़े आदर से इसका श्रवन करे साथ सहिताओं से युक्त ये दिव्य शिप पुरान परब्रम परमात्मा के समान में राजमान है और सबसे उत्प्रिष्ट गती प्रदान करने वाला है जो निरंटर अनुसंधान पूर्वक इस शिप पुराने को बांचता है अधवा नित्य पुरिम पूर्वक इसका पाठ मात्र करता है वो पुन्यात्मा है इसमें संशे नहीं है जो उत्तम गुधिवाला पूरो शंतकाल में भक्ति पूर्वक इस पुरान को सुनता है उस पर अत्यंत प्रसन हुए भगवान महेश्वरों से अपना पद धाम प्रदान करते हैं जो प्रति दिन आदर पूर्वक इस शिप पूरान का पूजन करता है वह संसार में संपूर्ण भूगों को भूग कर अंदमे भगवान शिप के पत को प्राप्त कर लेता है जो प्रति दिन आलस्य रहित हो रेश्मी वस्तर आदे के वेश्टन से इस शिप पूरान का सतकार करता है वह सदा सुखी होता है ये शिप पूरान निर्मल तथा भगवान शिप का सर्वस्व है जो एहलोक और परलोक में भी सुख चाहता हो उसे आदर के साथ प्रयत्म पूर्वक इसका सेवन करना चाहिए ये निर्मल एवं उत्तम शिप पूरान धर्म, आर्थ, काम और मोक्षरूप चारों पूरुशार्थी को देने वाला है अतल सदा प्रेम पूर्वक इसका श्रवन एवं विशेश पाठ करना चाहिए